योग आयुर्वेद में आपका पुनः स्वागत करता हूँ एक नई वनस्पति जानकारी के साथ। आज हम बात करेंगे अगस्त के पेड़ के बारे में कि इसका वृक्ष किस प्रकार दिखता है, इसके गुण धर्म क्या हैं और इसका प्रयोग हम किस प्रकार कर सकते हैं। तो इस अगस्त को हम संस्कृत में अगस्त्या, हिंदी में अगस्तिया, गुजराती में अगस्थो, बंगाली में बक, मराठी में अगस्ता, तमिल में अगशम, तेलुगु में आवाशी। इसका बॉटिकल नाम Agati Grandiflora है। ये वृक्ष आपको भारतवर्ष में हर जगह देखने को मिल जाते हैं। इसकी ऊंचाई 20 फीट से 30 फीट तक की होती है। इसकी छाल चिकनी, हल्के भूरे रंग की होती है। लकड़ी इसकी सफ़ेद और कोमल होती है। पत्ते इमली के पत्तों के समान परंतु आकार में कुछ बड़े, किंचित अंडाकार होते हैं। फूल तिरछे, लाल या सफ़ेद होते हैं। फलियां 10 से 12 इंच लंबी, ढाई इंच चौड़ी और चपटी होती हैं। इसकी दो प्रजातियां पाई जाती हैं। एक प्रजाति में सफ़ेद पुष्प आते हैं और दूसरी में लाल पुष्प आते हैं। इनकी फलियां, फूल और पत्तों का शाक बनाकर खाया जाता है। आयुर्वेदिक मतानुसार, भाव प्रकाश के मतानुसार अगस्त्या शीतल, रुक्ष, वातकारक, कड़ुआ एवं शीतवीर्य होता है। पित्त, कफ और चौथे दिन आने वाले बुखार तथा जुकाम को नष्ट करने वाला होता है। इसके फूल शीत, चतुर्थ बुखार और रतौंधी को दूर करने वाले, कड़वे, कशैले, पचने में चरपरे तथा पीनस रोग, कफ, पित्त और बात को नाश करने वाले होते हैं। इसके पत्ते चरपरे, कड़वे, भारी, मधुर, कंचित, गरम, स्वच्छ, कृमि, कफ, विष, रक्त पित्त को हरने वाले होते हैं। इसकी फली हल्की, दस्तावार, बुद्धिदेय, रुचिकारक, पचने में मधुर, कड़वी, स्मरण शक्तिवर्धक, त्रिदोषक, शूल, कफ, पंडुआ रोग, विष, शोफ, गुल्मनाशक होती है। यूनानी हकीमों द्वारा इसको दूसरे दर्जे का ठंडा और रुक्ष मानते हैं। इसकी पत्तियों का रस दो से तीन बूंद नाक में टपकाने से छींक आकर तथा नाक बहकर सिर दर्द या सिर का भारीपन दूर होता है। इसका प्रयोग मिर्गी में कर सकते हैं। इसकी पत्तों को काली मिर्च के साथ गौमूत्र में बारीक पीसकर मिर्गी रोगी को सुंघाने से लाभ होता है।
वातरक्त या यूरिक एसिड होने पर आप इसके फूलों का चूर्ण बनाकर इसको भैंस के दूध में मिलाकर दही जमा लें और इस दही से निकले हुए मक्खन को आप सेवन करते हैं तो आपके वात रक्त में बहुत ही आराम होता है। चेचक की प्रथम अवस्था में इसकी छाल का हिम क्वाथ बनाकर पीने से लाभ होता है। चोट लगने पर या कुचल जाने पर आप इसकी पत्तियों की पुलटिस बांधने से काफ़ी लाभ पहुंचता है। आँखों की कमजोरी होने पर आप इसके फूलों का रस निचोड़कर आँखों में डालने से आपकी आँखों की दृष्टि दृष्टि की कमजोरी, धुंधलापन आदि में फ़ायदा होता है। श्वेत पदर या लिकोरिया होने पर आप इसकी ताज़ी छाल को कूटकर इसका रस निकालकर उसे कपड़े को तर कर ले और उसकी बस्ती बनाकर योनि मार्ग में धारण करने से श्वेत पदर या लिकोरिया में लाभ होता है। सूजन या स्वेलिंग हो जाने पर आप लाल अगस्त के और धतूरे की जड़ को साथ साथ गर्म पानी में पीसकर लेप करने से सूजन में राहत होती है। चौथे दिन आने वाले बुखार में आप इसके पत्तों तथा फूलों का रस सूंघने से चौथे दिन आने वाला बुखार उतर जाता है। गठिया या अर्थराइटिस होने पर लाल फूल के अगस्त की जड़ को पानी में घिसकर गर्म करके लेप करने से आपके गठिया की सूजन उतर जाती है। रतौंधी में आप इसके फूलों का साग खाने से आपकी रतौंधी भी मिट जाती है। आप इस अगस्त के वृक्ष का सेवन करके अपने स्वास्थ्य को स्वस्थ रख सकते हैं और इस वनस्पति की आप रक्षा कर सकते हैं। तो इस अगस्त की महत्वपूर्ण जानकारी हम यहीं समाप्त करते हैं और आप इसके बारे में क्या जानते हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। हम कल फिर मिलेंगे एक नई वनस्पति जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।